यदि आप भी मैट्रिक परीक्षा 2024 में शामिल हुए हैं और अपना रिज़ल्ट को लेकर इंतज़ार कर रहे हैं तो अब आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रिज़ल्ट का इंतज़ार की घड़ी समाप्त हो चुकी है। मैट्रिक परीक्षा का परिणाम 31 मार्च 2024 को आने की पूरी संभावना है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष ने ये साफ-साफ जानकारी दे दिया था कि जब इंटर वालों का रिजल्ट प्रकाशित हुआ, उस दौरान जब उससे पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि एक मैट्रिक वालों का परिणाम भी बहुत जल्द देखने को मिल सकता है, क्योंकि उसका टॉपर का वेरिफिकेशन होली के तुरंत बाद शुरुआत कर लिया जाएगा और तीन से चार दिन के अंदर टॉपर का वेरिफिकेशन समाप्त होने के बाद मैट्रिक वालों का परिणाम भी जारी कर दिया जाएगा। वैसा ही हुआ, 24 मार्च 2024 से मैट्रिक के टॉपर का वेरिफिकेशन शुरुआत हो चुका। उसके बाद दोस्तों 28 मार्च 2024 को पूरी तरह से टॉपर का वेरिफिकेशन समाप्त हो चुका है। टॉपर सूची तैयार कर लिया गया है। मैट्रिक का परिणाम भी पूरी तरह से बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर तैयार कर लिया गया है। अब केवल इंतजार है तो 31 मार्च 2024 को दोपहर के डेढ़ बजे रिजल्ट को प्रकाशित किया जा सकता है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के शिक्षा मंत्री के द्वारा मैट्रिक का परिणाम मैट्रिक का परिणाम जारी किया जा सकता है। तो इस बार जो है आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों का रिजल्ट बम्पर आ रहा है, क्योंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष ने इंटर के रिजल्ट के दौरान ये जानकारी दे दिया था कि 31 मार्च 2024 को रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। तो आप लोगों का रिजल्ट 31 मार्च 2024 को दोपहर के डेढ़ बजे आ सकता है। तो रिजल्ट आप लोग सबसे पहले कहाँ देखेंगे, क्योंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के वेबसाइट पर जब रिजल्ट प्रकाशित होता है तो वहाँ पर लाखों छात्र एवं छात्राएं अपना रिजल्ट देखने के कारण उस पर सर्वर डाउन हो जाता है और वो अपने घंटों तक वो अपना रिजल्ट नहीं देख पाते हैं। तो आप लोग कैसे अपना रिजल्ट देख पाएंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, मैट्रिक का रिजल्ट सबसे पहले देखने के लिए गूगल में आपको टाइप करना है, सर्च करना है mister Sharma target dot com. जैसा आपको स्पेलिंग दिखाई दे रहा है, एकदम ध्यान से गूगल में सर्च करना है। वहाँ पर आप सबसे पहले अपना रिजल्ट देख पाएंगे। जैसा कि दोस्तों इंटर वालों ने भी मात्र एक क्लिक में अपना रिजल्ट मार्कशीट के साथ देख पाया था, यहाँ से mister Sharma target dot com से। अब आपकी बारी है, आप लोग भी अपना रिजल्ट मात्र एक क्लिक में गूगल में जैसे ही टाइप करेंगे और मात्र एक क्लिक में अपना रिजल्ट मार्कशीट के साथ, जिसमें अंक होता है, जिसमें नंबर होता है, आप लोग अपना रिजल्ट मात्र एक क्लिक में देख सकते हैं। तो अब आप लोगों को तैयार रहना है, एडमिट कार्ड को अभी से ही तैयार रख लीजिए। आपका परिणाम 31 मार्च को आने वाला है, दोपहर के डेढ़ बजे आने की पूरी संभावना है। जैसे ही रिजल्ट प्रकाशित होता है, गूगल में टाइप करना है mister Sharma target dot com अपना रिजल्ट देखने के लिए। तो देखते हैं आप लोगों का रिजल्ट कितना बेहतर आने वाला है। कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका रिजल्ट कितना नंबर आ सकता है, रिजल्ट में कितना अंक ला सकते हैं। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग अपना रिजल्ट खुद से भी देखना चाहते हैं या आप लोग चाहते हैं कि हम आपको देख के आपके व्हाट्सएप पर भेज दें, तो कमेंट बॉक्स में आपको अपना रोल कोड, रोल नंबर और व्हाट्सएप नंबर जरूर छोड़ देना है, ताकि आपका रिजल्ट देख के आपके व्हाट्सएप पर भेज दिया जाए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके रिजल्ट के लिए जानकारी के लिए मैंने बनाया था, जो मैंने आपको जानकारी दे दिया कि 31 मार्च को आपका रिजल्ट आ सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप लोगों का रिजल्ट बेहतर हो।